गूड मॉरिंग एवरिवन आज हम डिसकस करेंगे International Criminal Court और International Court of Justice के बीच में क्या डिफ्रेंस है किस तरह से पुतिन के खिलाब International Criminal Court में केस चला जा रहा है और देखेंगे Ethics Committee की बारे में जो Front Page का Important Article है कि कैसे Ethics Committee महुआ मोतरा के खिलाब वर्क कर रही है और क्या privilege होते हैं एक MPK और privilege committee से किस तरह से ethics committee difference होती है ठीक है तो पहला article देख लेते हैं क्या हुआ है जो फार्मर नेवी के official थे जो कतर में एक company में काम कर रहे थे उसमें क्या हुआ है उनके उपर कुछ आरोप लगे हैं और वो आरोपों को कतर government की द्वारा hidden रखा गया है तो इंडियन government कह रही है कि ये deep shock है इसके लिए हम legal provision तलाज कर रहे हैं किस तरह से हम उन आठो लोगों को बचा सकते हैं आज की newspaper में ये front page पर आये हुआ है इंडियन express और दा हिंदू में दोनों में दूसरा article related है complaint against महुआ जो महुआ मोहित्रा के खिलाब ethics committee में जो सम्मन प ethics committee कैसे work करती है किस तरह से किसी MP को ethical आधार पर उन्हें आरोप पत्र लगाये जाते हैं उनके खिलाब charges produce किये जाते हैं ये सब आज हम देखेंगे तो पहला article हम देख लेते हैं ethics committee के बारे में देखो ethics committee आप ये जान लीजिए पहले आप ये जान लो privilege committee और ethics committee में क्या difference होता है देखो ethics committee अभी जैसे recently महुआ मोहित्रा का case है तो महुआ मोहित्रा का case में क्या है कि उनके उपर आरोप लगा है cash for question कैस for question या cash for query का आरोप लगा है कि उन्होंने cash लेकर किसी business man से और parliament में या लोग सवा में question पूछे हैं तो ये एक ethical crime है मगर ये आरोप है अभी आरोप स दे सकते तो इस case में हम कह सकते हैं कि ethics committee का role किस तरह से आएगा और कैसे moral persuasion और कैसे ethical conduct को decide गया है जबकि privilege committee जो होती है वो ethics committee से बहुत different होती है ethics committee से कैसे different होती है ये grave misconduct देखती है मतलब बहुत hard cases देखे जाते हैं और ये किस तरह से MP को freedom मिल सके और वो authority को use करे और parliamentary authority के privilege को कोई misuse ना करे इस चीज़ पर privilege committee वर करती है देखो ethics committee का एक important चीज़ ये है कि ये origin हुई थी 1996 में जब डहली में presiding officers की conference होई उस conference में क्या हुआ 1996 में इस पर बात हुई कि हम एक ethics committee बनाएंगे उसके बाद राज सवा क्या हुआ इसके लिए pioneer बना pioneering का क्या मतलब है कि जो हमारे vice president थे क्यार नारायन जी क्यार नारायन जी ने first time इसको ethics committee को stabilize किया 1997 में राज सवा में और इसके लिए proper members organize की गए लोग सवा में क्या हुआ लोग सवा में इस पर discussion हुआ और इस पर study हुई कि ethics committee को लाना चाहिए privilege house of committee of privilege ने इस पर study group बनाया उसके बाद क्या हुआ 2000 में इसे ad hoc basis पर लाया गया ad hoc basis पर लाने के बाद क्या हुआ इसे 2015 में permanent fixator मिल गया मतलब permanently stabilize की गई और अब ये राज सवा और लोग सवा दोनों में पाई जाती है और ये separately separately पाई जाती है ठीक है अब अगली चीज़ क्या है procedure for complaint अब क्या complaint का procedure होता है कमिटी में देखो क्या होता है कोई भी MP के उपर अगर आरोप लगता है कि आपने corruption किया है या आपने cash for curie किया है तो उस case में कोई दूसरा MP speaker को जाकर report करता है कि ये MP जो है कि किसी cash किसी से पैसा लेकर question पार्लिमेंट नों पूछ रहा है और parliamentary privileges को down कर रहा है तो उस case में क्या करता है MP की complain की जरूरत होती है मगर अगर कोई other member complain करता है तो उस case में evidence का होना बहुत जरूरी देखो तो complaint must be accompanied by evidence of alleged misconduct and affidavit confirmed it authority मतलब evidence होना चाहिए और affidavit होना चाहिए मगर जब MP दूसरा MP complain कर रहा है तो उस case में affidavit की जरूरत नहीं है ठीक है अब speaker का क्या roll होता है अब speaker देखता है कि जो evidence है वो proper है और MP ने जो complain की है वो ठीक है वो क्या करता है ethics committee को भेज़ देता और inquiry करने के बाद क्या करती है उसको recommend करती है दूसरी stage के लिए ठीक है अगर उसमें problem मिलती है या फिर कहते हैं corruption की charges मिलते तो report present की जाती है इस speaker को इस speaker क्या करता है इस report को देखने के बाद half an hour discussion भी कर सकता है according to schedule ठीक है तो इस तरह से ये ethics committee work करती है ये इसके last process थी जो report presentation थी अब privilege committee से कैसे difference है देखो privilege committee और ethics committee में क्या difference है जो ethics committee है और privilege committee deal with similar cases मगर more serious allegation जो है privilege committee के द्वारा देखे जाते है privilege committee safeguard करती है MP के freedom को कि वो कुछ भी बोल सकता है उसको कोई भी रोकेगा नहीं उसको authority को और dignity of parliament dignity of parliament का मतलब होता है कि आप ऐसे गाली गलोज या फिर आप साब दिया फिर हाथ का उठाना ये सब ना करें ताकि parliament की dignity degraded हो ठीक है अब breach of privilege क्या होता है address किया जाता है MP और non-MP के द्वारा under the privilege committee जबकि ethics committee में focus करती है misconducting of MPs मैंने बताया था आपको कि जो MP का misconduct होता है वो mainly ethics committee के द्वारा discuss किया जाता है जबकि privilege committee बहुत सी चीजों को देखती है privilege committee के द्वारा देखा जाता है कि which of the following article of Indian constitution deal with duty and power of controller and auditor general तो देखो इसमें option article 149 ठीक है अगर आपने कल का discussion अच्छे से सुना होगा तो आपको पता होगा हमने discuss किया था article 149 को के वो controller की power और duty को बताता है ठीक है दूसरा article दूसरा question क्या है कि दूसरे question होगा है it shall be duty of controller it all and auditor general to audit all receipts which are payable into the consolidated fund of India बिल्कुल ठीक है यह यह क्यों आप से discuss किया था मैंने कि auditor general क्या करता है audit करता है जो receipt प्राप्त होती है consolidated fund of India को ठीक है क्या होता है कि आपने अक्सर देखा होगा जो audit किया जाता है तो उसमें stock की भी गिंती होती है तो दोनों ही इसमें correct है ठीक है यह दोनों ही option correct है ठीक है तो यह कल के question देखे आगे discussion को बढ़ाते हुए हम index of industrial production को देखते हैं देखो 14 मंत के high पर है index of industrial production देखो index of industrial production क्या होता है हम देखते हैं कि monthly हमारे industrial production में कितनी growth होई है कोई industry अगर पहले 50 सामान बनाती थी तो क्या यह 78 सामान बनाने लगी है 100 सामान बनाने लगी है तो इससे क्या होता है इससे हम calculate करते है policy formulation में यह help करता है हमारा IIP दूसरा यह help करता है GDP की calculation में क्योंकि GDP में बहुत जादा use किया जाता है इसका ठीक है तो यह चीज important है आप यह चीज main perspective से याद रख सकते हैं अगर यह prelim से पूछा जा सकता है क्या IIP का use policy formation में किया जाता है क्या GDP के calculation में किया जाता है तो यह सब चीजे important है तो पहले ही चीज क्या है यह indicator है हमारे जो production में change हो रहा है यह monthly publish की जाती है national statistical और office के दौ़ारा ministry of statistics and program implementation ठीक है तो इसके दौ़ारा यह publish की जाती है broad sector इसके दौ़ारा cover किये जाते है जिसे mining, manufacturing, electricity ठीक है अब basic goods cover किये जाते हैं capital goods cover किये जाते हैं intermediate goods cover किये जाते हैं देखो basic goods क्या हो जाते हैं जो हम production में use करते हैं capital goods क्या होते है जिसे reproductive करते हैं जैसे capital goods का मतलब होता है कोई machine है तो यह capital goods है कैसे capital goods है देखो capital goods यह इसलिए है कि इसी machine के जरिए यह machine हम use कर रहें इसी machine के जरिए other product बनाएंगे तो यह capital goods किला था product से हम product बना रहे है base year 2011-12 होता है थीक है help करता है हम लोग उसको जानते हैं कि कैसे production हमारी industry में बड़ा है और ये important चीज़ है ये मंथली publish किया जाता है ये चीज़ आप मत भूलना है ये मंथली publish किया जाता है और NSO के द्वारा publish किया जाता है base year इसका 2011-12 significance देख लो significance क्या है इसका significance में बात की गई है वही कि government agency के द्वारा जैसे ministry of finance हो गई आर बी आई हो गई तो इसका policy making में help होता है GDP को जो हम calculate करते हैं उसमें help होता देखो index of industrial production में 8 core sector होते हैं ये UPSC इसका chronology पूछती है तो ये 8 core sector जो है index of industrial production में 40.27% weightage है इसमें से देखो जो आप इसका increasing order देखोगे या decreasing order देखोगे तो ये रैस C होता है मैंने रैस C करके याद रिखा था देखो refinery का सबसे ज़्यादा इसमें contribution होता है फिर electricity फिर steel फिर coal फिर होता है crude oil फिर natural gas फिर cement and then fertilizer ये होता है मगर रैस C आप याद रख सें देखो refinery 28.04 इसमें weightage है उसका ठीक है और जबकि उसके बाद electricity 19.80 है और steel का 17.92 है और coal का 10.33 है उसके बाद crude oil का है फिर उसके बाद देखो natural gas का है और last में देखो fertilizers का है अब last का और सुरू का याद कर लेते हैं तब भी बहुत ज़्यादा problem solve हो जाती है अगला article देख लेते हैं ICC के बारे में International Criminal Code के बारे में recently क्या हुआ है जब से ICC ने पुतिन के खिलाफ arrest warrant निकाला है उसके बाद वो first trip जो है किर्गिस्तान गए है तो पहले हम किर्गिस्तान का map देख लेते हैं bird map पर देखो bird map पर ये देखो किर्गिस्तान का map दिखाया गया है ये ट्रॉपिक आप कैंसर जा रही है जो हमारे इंडिया से होती हुई अरब से होती हुई लीविया, एजिप्ट से होती हुई जाती इसके ऊपर ये हमारा क्रिगस्तान है किर्गिस्तान का border जो है इसका eastern side में चाइना से मिलता है और northern side में कजाकिस्तान से मिलता है western side में उजबेकिस्तान से मिलता है और southern side में इसका तजाकिस्तान से मिलता है देखो आप छोटे में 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 देख लो ये हो गया आपका चाइना ये कजाकिस्तान उजबेकिस्तान तज जाकेस्तान और ये किर्गेस्तान और इसकी कैपिटल बिसकेट ठीक है अब हम ICC के बारे में देख लेते हैं देखो इंटरनेशनल किर्मिनल कोड जो है मेली इंडिविज्विज्वल क्राइम को बहुत जादा देखता है जैसे अभी रिसेंटली चर्चा में आ रहा है कि नित चेंबर बना कर रखोगे 56 सालों तक तो वो तो फटे गाई तो इसके बाद क्या हुआ वहां के फॉरेंड मिनिस्टर इस्राइल के फॉरेंड मिनिस्टर ने यूनाइटेड नेशन के चीफ सेक्रेटरी का रिजिनेशन मांगा तो इस तरह से क्या होता है इस केसेज को जो इ इसको देखोगे तो इसमें केसेज बांडरी डिस्प्यूट होते हैं सौवरनेटी से रिलेटेड होते हैं कोई ट्रीटी से रिलेटेड होते हैं तो इस तरह के केसेज ज्यादा होते हैं कुछ केसेज आई सी सी को यूनाइटेड नेशन से इंडिपेंडेंट बॉडी है इस इसका United Nation से independent body है इसका United Nation से कोई संबंद नहीं है तो आप देखो यहाँ पर ICC के बारे में बताया गया है कि यह International Criminal Court है जिसका आफिस हेग में रिस्तित है यह last resort है prosecution का जीनोसाइड के खिलाब war crime के खिलाब और crime against humanity ठीक है इस तरह से पुतिन के खिलाब केस चल रहा है उकरेन के लिए उस तरह से नितनियाहू के खिलाब भी केस चल सकता है आरफ कंट्री के अकॉर्डिंग यह first permanent treaty waste international criminal court है मतलब यह permanent है एक treaty है जिसे Rome is situated कहा जाता है जिसके दौरा इसे 2002 में stabilize किया गया इसके दौरा most serious crime के cases देखे जाते हैं इसमें state party होती है देखो funding कैसे होती है या तो state party देती है या voluntary contribution किया जाता है international organization के दौरा individuals के दौरा corporation के दौरा ठीक है composition में इसके कौन कोन होता है देखो legislative body होती है assembly होती है तो इसकी assembly में क्या होता है कोई भी चीज है उसके लिए voting क्या होती consensus पर होती है मतलब one party one vote होता है अगर consensus नहीं हो पाता है तो उस case में voting होती है और decision जो है voting के आधार पर लिया जाता है assembly जो preside करती है वो president के द्वारा preside की जाती है two vice president होते है और three year के लिए जो state के member होते है वो elect किये जाते है ठीक है jurisdiction क्या है मैंने आपको बताया कि genocide के लिए होता है crime against humanity के लिए होता है war crime के लिए होता है ठीक है यह सब चीजें इसमें बत सकते हैं मतलब depend होते है member state पर अब मानलो पुतिन को arrest करना है तो कोई भी country पुतिन की country में नहीं जा सकती यह चीज़ है तो इसमें यह इसका एक criticism है कि आपके पास capacity नहीं होती arrest करने की और check and balance नहीं है क्योंकि western influence बहुत जादा है इसमें western imperialism बहुत जादा है तो wiceness है मानलो नितियाव पर case होना है US जो है इस case complaint को संग्यानी नहीं लेता है तो उस case में ICC में case नहीं हो सकता तो यह viceness एक बहुत ही criticism है बहुत बड़ा criticism है और cases को successfully solve नहीं किया जाता कॉपरेशन देखने को नहीं मिलती है अब ICJ and ICC में आप difference देख लो देखो ICJ जो होती है international court of justice इस जबकि international criminal court को stabilize किया गया 2002 में United Nations से relation क्या यह official court है इसे word court के नाम से जाना जाता है यह याद रखना UPSC other name बहुत use कर रही आजकल तो word court को किस नाम से जाना जाता ICJ के नाम से जबकि यह जो है ICC यह independent है और complaint जो है receive कर सकता United Nations Security Council से और उस पर संग्यान ले सकता दोनों का office हेग में है ठीक है यह contentious issue देखता है जैसे advisory opinion देगा sovereignty पर boundary dispute पर maritime पर natural resources कौन violate कर रहा है C का कौन violation कर रहा है यह जो है genocides है genocides बच्चों को मार देना humanity के खिलाप कुछ करना war crime करना लडाई फाल्टू में कहीं करना aggression crime of aggression करना ठीक है इसकी funding जो है यह आप देख लो इसकी funding जो है वो united nation द्वारा दी जाती है जबकि इसकी funding Rome statutes के द्वारा इस्टेट्स के द्वारा दी जाती है individual organization corporation और other entity के द्वारा दी जाती है तो इस तरह से हमने आज के article discuss किया आप से मेरी गुजारे से हमारे channel को जादा से जादा subscribe कीजिए share कीजिए thank you thank you very much